हेलो दोस्तों, नमस्कार करता हूं। मैं हूं sagar और आप सबों को फिर से एक बार अपने इस barcraft infotech YouTube channel में आप सबों को मैं स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का जो मेरा टॉपिक है, ये टॉपिक है कि computer security क्या है। साइबर सिक्योरिटी के बारे में मैंने पूरा एक सीरीज़ बनाया हुआ है, आप मेरे चैनल में जाके देख सकते हैं। लेकिन आज हम लोग बात करेंगे कि computer security क्या है। तो दोस्तों इस Video को शुरू करते हैं और शुरू करने के पहले मैं आप लोग को बता दूं कि जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें, सपोर्ट करें, अपने दोस्तों को साथ अगर Video अच्छा लगता है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें इस Video को और Video को लाइक ज़रूर करें। और जैसा भी Video आपको लगता है अच्छा लगता है, बुरा लगता है, कमेंट करके ज़रूर बताएं, ताकि अगर Video में कुछ प्रॉब्लम है, कुछ सुधारा जा सकता है तो मैं उसके लिए बेहतर करके आप लोगों के सामने एक बेहतर क्वालिटी का Video दे सकता हूँ। हालांकि जो कंटेंट होता है मेरा, ये कंटेंट सब नॉलेजेबल कंटेंट है और बाकी विजुअल पता नहीं आप लोग को कैसा पसंद आता है, नहीं आता है। अगर नहीं आता तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए आप मुझे। तो दोस्तों एक्चुअली बात करते हैं कि आजकल का जो ज़माना है, इंटरनेट का ज़माना है। साइबर सिक्योरिटी तो हमको पता है कि कैसे उससे बचना है, लेकिन सबसे बड़ी बात आती है कि जब हम हमेशा मेरा कंप्यूटर इंटरनेट से कनेक्टेड होता है तो साइबर सिक्योरिटी के साथ-साथ हमारा जो computer security है ये भी बहुत ही ज़रूरी हो जाता है। अगर आप बाहर के खतरों से बचना चाहते हैं तो इंटरनेट से तो आप, आपको बचना ही है, लेकिन उसके साथ-साथ आपको अपने कंप्यूटर के सिक्योरिटी को भी मजबूत रखना बहुत ज़रूरी हो जाता है। किस तरह से हम अपने computer security को मजबूत कर सकते हैं ताकि जो हमारा डेटा है वो सुरक्षित रह सके, इसको हम लोग देखेंगे। ये भी एक सीरीज़ होगा जिसमें आपको, अ, मैं पार्ट बाय पार्ट बताऊंगा कि किस तरह से आप अपने कंप्यूटर के सिक्योरिटी को मजबूत कर सकते हैं, क्या-क्या तरीका होता है इसका। तो सबसे बड़ी बात है कि computer security को साइबर सिक्योरिटी या आईटी सिक्योरिटी के नाम से भी जाना जाता है। इसको आप कह सकते हैं कि जो इंफॉर्मेशन technology है इसी का एक ब्रांच है हमारा, जिसको हम computer security के नाम से जानते हैं या कह सकते हैं, जिसको कंप्यूटर की सुरक्षा के लिए बनाया गया है। इससे क्या होता है, कंप्यूटर सिस्टम और जो डेटा होता है, इससे क्या होता है कि कंप्यूटर का हमारा पूरा सिस्टम या जो उसके अंदर डेटा होता है जिसे हम स्टोर कर सकते हैं या एक्सेस कर सकते हैं, उसकी सुरक्षा की जाती है और इसे इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी के रूप में जाना जाता है या कहा जाता है। अगर computer security का ऑब्जेक्टिव देखा जाए तो इसको आप इस तरीके से कह सकते हैं, कंप्यूटर के किसी भी इंफॉर्मेशन को चोरी होने से प्रोटेक्ट करना, यही हमारा computer security कहलाता है, एक लाइन में अगर इसको बोला जाए तो। और ऐसे भी कंप्यूटर जो है वो हमारे जीवन में एक बहुत ही, अ, इम्पॉर्टेंट रोल अदा करता है।
हर किसी के ज़िंदगी में कंप्यूटर जो है वो एक बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल अदा करता है और कंप्यूटर में हम किसी भी प्रकार के कार्यों को आसानी से कर सकते हैं, इसीलिए कंप्यूटर क्या इतना पॉपुलर है। और आज के ज़माने में हर घर में आपको एक ना एक कंप्यूटर मिल जाएगा और हर कोई चाहता है कि जो मेरा इंफॉर्मेशन कंप्यूटर के अंदर में है वो मेरा सिक्योर रहे, जिससे कोई भी अनऑथराइज्ड पर्सन हमारे कंप्यूटर का डेटा को न चुरा सके और ना उसका गलत इस्तेमाल कर सके और ना ही वायरस से अटैक हो करके मेरा फाइल डिस्ट्रॉय होने पाए। हर कोई इस इस बात को हर कोई चाहता है जिसके पास भी कंप्यूटर होता है, क्योंकि कंप्यूटर तो पहले कंप्यूटर आता है, उसको जब डेटा डालते हैं तो कंप्यूटर से ज़्यादा महंगा हमारा डेटा हो जाता है। इसलिए डेटा को बचाना अनऑथराइज्ड यूजर से और वायरस से भी बहुत ज़रूरी हो जाता है। computer security में आप सुधार करने के लिए कुछ जो मैं बता रहा हूँ कुछ नियमों को, उसको आप अपना सकते हैं ताकि आप अपने कंप्यूटर को ज़्यादा से ज़्यादा सुरक्षित रह सके, रख सकें। किसी भी व्यक्ति को अपने कंप्यूटर के डेटा तक पहुँचने से रोकना, ये हमारा पहला सिक्योरिटी सिस्टम। अगर आप इसको अपनाते हैं तो मतलब इस तरीके को अपनाते हैं कि मेरा डेटा तक कोई भी अनऑथराइज्ड पर्सन ना पहुंच सके, जिससे मेरा डेटा का गलत इस्तेमाल ना हो सके। और वैसे कंप्यूटर डिवाइस का इस्तेमाल करना, वैसे computer hardware device का इस्तेमाल करना जिससे कोई भी अनऑथराइज्ड पर्सन फिजिकली या इंटरनेट के थ्रू किसी भी तरीके से आपके कंप्यूटर तक वो ना पहुंच सके। आपके कंप्यूटर में जो ऑपरेटिंग सिस्टम आप डाल के रखें उसके सिक्योरिटी को समझना, और जब उसको आप समझ जाते हैं तो कोई भी अनऑथराइज्ड पर्सन, चाहे वो फिजिकल हो या इंटरनेट के थ्रू हो, उसको मशक्क़त करना पड़ता है आपके डेटा तक पहुंचने के लिए, आपके डेटा को हैक करके उसका गलत इस्तेमाल करने के लिए। तो ऑपरेटिंग सिस्टम कभी भी क्रैक वर्जन ना इस्तेमाल करें, ओरिजिनल ऑपरेटिंग सिस्टम इस्तेमाल करें, उसके सिक्योरिटी फंक्शन को समझें और इस तरह से आप अपने डेटा को बचा सकते हैं। आप अपने कंप्यूटर में प्रोग्रामिंग स्ट्रैटेजी को भी बना सकते हैं कि किस तरह से प्रोग्रामिंग बनाया जाए जिससे आपका जो कंप्यूटर है वो ज़्यादा से ज़्यादा सेव रह सके, अगर आप प्रोग्रामिंग जानते हैं तो। और नहीं जानते हैं तो ऊपर के जो मैंने कुछ उपायों को बताया है इसको आप अपना सकते हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। आज जो हम लोग सीखें कि computer security क्या है और किस तरह से हम सुरक्षित रह सकते हैं, तो इसके बारे में आज के वीडियो में इतना ही हम लोग देखते हैं। और जो हमारा नेक्स्ट वीडियो होगा उसमें हम लोग कोशिश करेंगे समझने का कि सोर्स ऑफ साइबर अटैक क्या होता है। साइबर अटैक जो जो आपके कंप्यूटर तक पहुंचते हैं अनऑथराइज्ड या इलीगल पर्सन, वो किस तरह से आपके कंप्यूटर तक पहुंचते हैं, इस चीज़ को समझना बहुत ज़रूरी है। तो अगले बार मैं इस चीज़ को बताऊंगा कि किस तरह से अनलीगल, इलीगल पर्सन या अनऑथराइज्ड पर्सन आपके कंप्यूटर तक पहुंच सकते हैं, पहुंचते हैं और आप कैसे उससे बच सकते हैं। तो दोस्तों अगर ये Video आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ इस Video को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और प्लीज़ कमेंट करना मत भूलिए। अच्छा लगता है, बुरा लगता है या कुछ और इम्प्रूवमेंट करना है तो कमेंट करके ज़रूर बताइए, ये मेरी रिक्वेस्ट है आप सबों से। तो thank you दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले Video में, तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद, thank you, bye bye.